धनंजय विट्ठल गावड़े अब जमानत हो चुकी है, जेल से रिहा हो चुके हैं। अब फिर से राजनीतिक मैदान पर ठीक से उतरने के लिए वो तैयार हो चुके हैं। धनंजय विट्ठल गावड़े 2021 में कई सारे मामलों में वो जेल जा चुके थे। वसई कोर्ट ने उन्हें थाने जेल भेज दिया था। करीबन 12 मुकदमे उन पर दर्ज हो चुके थे और इसके साथ ही उन सभी मुकदमों में लगातार ट्रायल चल रहा था। इसी बीच में लगातार जब उन पर सुनवाई जारी थी, उसी दौरान अब 24 नवंबर के आसपास फिर से जब इस पूरे मामले की हलचल शुरू हुई तो मुंबई हाई कोर्ट ने करीबन 29 नवंबर को उन्हें जमानत दे दी। मतलब जेल से रिहा करने की हरी झंडी उन्हें मिल गई और अब वो थाने जेल से रिहा हो चुके हैं और राजनीतिक रणभूमि में उतरने के लिए पूरी तरह तैयार हो चुके हैं। अब देखना यह होगा कि dhananjay gawade जब मैदान पर उतरेंगे तो क्या फिर से उसी तेवर और कलेवर के साथ में मैदान पर उतरकर विपक्षीय भूमिका निभाएंगे या किसी और दल में जाकर राजनीति की नई पटकथा लिखने के लिए तैयार होंगे। हालांकि उनके आने के बाद में जिस तरीके से उनके रहने पर विचलन की व्यवस्था थी, यानी कि जो उनके विपक्ष में या सत्ता पक्ष में जो लोग थे वो लगातार विचलित हुआ करते थे, क्या फिर से एक बार फिर dhananjay gawade के राजनीति में सक्रिय होने से, उनके बाहर आ जाने से क्या माहौल एक बार फिर से बदलेगा या राजनीति में बड़ी अलग ही रंग की राजनीति या राजनीति में कुछ बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। अब देखना यह होगा कि महानगर पालिका के चुनाव नजदीक हैं, ऐसे में लोकसभा चुनाव की घंटी भी लगभग बजने ही वाली है, वहीं विधानसभा के चुनाव भी ठीक उसके बाद होने के आसार हैं। ऐसे में संपूर्ण इस चुनावी माहौल के बीच में dhananjay gawade का मैदान पर आना क्या कुछ नई यात्रा तय करेगा, क्या कुछ नया माहौल तय करे, तैयार करेगा, वो सब कुछ देखने वाली बात होगी।